जालोर जिले को नहीं मिला भजनलाल सरकार के मंत्रिमंडल में स्थान। राजस्थान में भजनलाल सरकार के मंत्रिमंडल का शनिवार को गठन किया गया, जिसमें 22 मंत्रियों को राज्यपाल ने पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। भजनलाल सरकार के मंत्रिमंडल में जालोर जिले से कोई भी मंत्री नहीं बनाया गया है, जबकि जालोर विधायक जोगेश्वर गर्ग को मंत्री बनाए जाने की पूरी संभावना थी, लेकिन जोगेश्वर गर्ग को मंत्रिमंडल में स्थान नहीं मिला है। आपको बता दें कि जालोर जिले की पाँच विधानसभा सीट में से दो विधानसभा सीट आहोर और जालोर, जहाँ पर भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवारों ने ऐतिहासिक जीत हासिल की थी। इसके बाद से इस बार पूरी संभावना थी कि भजनलाल सरकार के मंत्रिमंडल में जालोर जिले को विशेष स्थान मिलेगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। जालोर सिरोही लोकसभा क्षेत्र की बात करें तो सिरोही विधानसभा सीट से भाजपा विधायक ओटाराम देवासी को राज्य मंत्री बनाया गया है। पूर्ववर्ती वसुंधरा सरकार में भी ओटाराम देवासी राज्य मंत्री रह चुके हैं। इस बार पुनः भजनलाल सरकार में भी ओटाराम देवासी को राज्य मंत्री का दायित्व दिया गया है। पूर्ववर्ती वसुंधरा राजे के सरकार के वक्त जालोर जिले की पाँच विधानसभा सीट में से चार विधानसभा सीट पर भारतीय जनता पार्टी के विधायक थे, फिर भी किसी विधायक को उस वक्त भी मंत्री नहीं बनाया गया था। पिछली अशोक गहलोत सरकार की बात करें तो गहलोत सरकार में सांचौर से विधायक सुखराम विश्नोई को राज्य मंत्री बनाया गया था। इससे पहले 2008 में जब अशोक गहलोत की सरकार बनी थी तो उस वक्त रानीवाड़ा के तत्कालीन विधायक रतन देवासी को राजस्थान विधानसभा में उप मुख्य सचेतक बनाया गया था। इस बार भजनलाल सरकार में जालोर जिले से किसी भी विधायक को मंत्री नहीं बनाए जाने से जिलेवासियों में काफ़ी निराशा देखी जा रही है। जालोर जिले से सटे पाली जिले की बात करें तो पाली जिले से दो विधायकों को कैबिनेट मंत्री बनाया गया है। वहीं बाड़मेर से एक विधायक को राज्य मंत्री और जोधपुर जिले से दो विधायकों को कैबिनेट में जगह मिली है। भजनलाल सरकार के मंत्रिमंडल गठन होने के बाद चर्चा इस बात की है कि जालोर विधायक जोगेश्वर गर्ग को राजस्थान विधानसभा में मुख्य सचेतक का पद दिया जा सकता है। पिछली बार जोगेश्वर गर्ग विपक्ष में भाजपा विधायक दल के सचेतक थे। अब उसी से जोड़कर देखा जा रहा है कि जोगेश्वर गर्ग को सत्ता में पार्टी के आने के बाद अब उन्हें राजस्थान विधानसभा में मुख्य सचेतक की अहम जिम्मेदारी दी जा सकती है।